hello friends, good morning. सुबह की राम राम जी, कैसे हो आप सब? आप सब भी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो अभी मैंने अपनी वीडियो मॉर्निंग से ही शुरू कर ली है। मम्मी नहा के आई थी अभी, नहाने के बाद नंदलाल जी को भी स्नान करा दिया है और इनको तैयार कर रही हैं, फिर पूजा करेंगी। कपड़े इधर जो हमने फैला रखे थे वो संदूक पे रखे हुए हैं, तो इनको उतार के इनकी तह करके रख देंगे। अभी मम्मी भी पूजा करेंगी और मैं नीचे जाऊंगी झाड़ू लगाने के लिए। मैंने सोचा पहले आप सबको नंदलाल जी के दर्शन करवा देते हैं। कैसी लग रही है नंदलाल जी की ड्रेस ये भी बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि फिर आप कमेंट करके पूछते हैं कि ये तो आपने वीडियो में कहीं दिखाया ही नहीं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मौसम ख़राब हो रहा है, हवा सी भी आ रही थी बहुत तेज़, तो मैं झाड़ू लगा रही थी। फिर मैंने झाड़ू बीच में ही रोक दी क्योंकि अभी हमें ऊपर से उपले भी उतारने हैं, सूख चुके हैं वो, अगर बारिश हो गई तो भीग जाएंगे। पहले मम्मी ये गुल्ले उतार के लाई हैं, इनको बड़े बड़े जो कट्टे हैं उनमें भर दिया है। भर के इनको जो नीचे वाला हमारा बाथरूम है इसमें रख दिए हैं। दो बोरी भर गई हैं ऊपर तक, एक और भर जाएगी। तीन बोरी में गुल्ले भर चुके हैं और बहुत दिनों तक काफ़ी रहेंगे। ये अंगीठी में बहुत अच्छी आग जलती है इनसे। ये बाथरूम खाली रहता है, इसमें हम अपना एक्स्ट्रा सामान रख लेते हैं नीचे के बाथरूम में। इसमें खल चोकर भी रखी थी मैंने, अभी तो वो निकाल ली क्योंकि इसमें गुल्ले रख दिए। थोड़े से गुल्ले ये आधे आधे हो रहे थे कट्टों में, तो वो भी हमने एक जगह करके इसी में रख दिए। मैं पहले मम्मी से बोल रही थी कि छिपकली तो नहीं इसमें, मैं नहीं घुसूँगी अगर छिपकली हुई। मम्मी कह रही नहीं कुछ नहीं है। तो अभी गुल्ले रखने के बाद हम उतार रहे हैं उपले। किट्टू नीचे डाल ली है, लक्की भी गया था, ये ऊपर से लेके आ गया। मैं इसको बोल रही थी कि अगर सीढ़ी से गिर जाते, इतने सारे उपले लेके आए हो एक साथ। और अभी फिर मैं चली गई थी ऊपर, किट्टू मुझे दे रही है और मैं नीचे फेंक रही हूँ यहाँ से। मम्मी नीचे लगा रही है इनको, साथ के साथ काम ख़त्म हो जाएगा, फिर झाड़ू लगा लूँगी। और देखिए अभी आप चौक में देख सकते हैं बारिश पड़ी थी तो गिल्ला सा भी हो रहा है, हल्की हल्की सी आई है, वैसे ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं हुई। उपले तो सारे सूख रहे थे, हमने सारे उतार लिए, बस दो तीन गिल्ले से थे वो हमने यहीं पे लगा दिए। और गुल्ले भी थोड़े से पड़े हुए हैं छत पे, उनको बाद में उठा लेंगे। वैसे बारिश आएगी तो नहीं, जो भी आनी थी वो आ चुकी है हल्की फुल्की सी। जो कूड़ा मैंने यहाँ पे कर दिया था, आधा छोड़ दिया था, वो सारा चिपक गया। अभी जब तक मैं ये उपले उतारूँगी तब तक वो भी ठीक हो जाएगा, झाड़ू लगने लायक हो जाएगा, फिर छूट जाएगा, वो वहाँ पे चिपका नहीं रहेगा। और इधर ये पीछे की गली है, इसमें कोई बुआ जी के घर जाते हैं। आप सब पूछ भी रहे थे कि प्रिया दीदी का घर कहाँ पे है, तो इस वाली गली में कोई जाते हैं, ज़्यादा दूर नहीं है उनका घर, बस बीच में दो चार ही घर पड़ते हैं, फिर उनका आ जाता है बुआ जी घर का। तो एक दिन, दो दिन के गोबर के ही हो जा, इतने गुस्से तो दो दिन के गोबर के हो जा।
हैं? हो ही जाते दो दिन के पछा कौन मारा चलो के प्रॉब्लम है कहाँ लगा
अरे तेर पछत्तर में ही रह जा हर साल।
यहाँ अंदर बनता ही है।
ये कट्टे के बढ़िया कट्टे।
झाड़ू भी लग चुकी है, गुस्से भी लगा दिए सारे और अभी मैं लगा रही हूँ पोछा। इधर वाले कमरे में रह रहा था और बरामदे में, उधर वाले कमरे में लगा चुकी हूँ। तो अभी यहाँ पे पोछा लगाने के बाद फिर अभी वॉश बेसिन भी साफ़ करनी है नीचे की। रोज़ मैं इसी टाइम उसको साफ़ करके चली जाती हूँ। और बस अभी यहाँ पे पोछा लग जाएगा सारे घर में, यहाँ पे नीचे का तो काम सारा फिट हो जाएगा। यहाँ पे जो कट्टे पड़े हुए थे वो भी उठा लिए आज आज ही उठाए हैं। बस ये रह रहे हैं जो थोड़े बहुत बचे हैं, ये भी चले जाएँगे। और अभी फिर मैंने यहाँ पे दोबारा झाड़ू लगाई क्योंकि जब वो अनाज उठाया था यहाँ से तो यहाँ पे गेहूँ के दाने बिखर गए थे सारे में तो वो मैंने फिर झाड़ू से उठा लिए यहाँ से। और जी अभी यहीं पे है, अभी सो के उठ के आई है नीचे। आज तो फिर भी यहाँ पे आराम से लग रहा है पोछा, जगह है, नहीं तो तीनों बाइक भी यहीं पे खड़ी रहती है। किट्टू की जो साइकिल है वो भी यहीं पे रहती है। बरामदे में बिल्कुल भी जगह नहीं रहती, पता नहीं कैसे कैसे पोछा लगाते हैं फिर यहाँ पे हम। यहाँ का फर्श बहुत ही ज़्यादा बेकार हो रहा है। वैसे पोछा तो लग जाता है, बस ये जो इसका पेंट सा है, जो कलर है, यही उतर रहा है, नहीं तो और कोई दिक्कत नहीं इस फर्श में। पापा जी भी खेत से आए हैं अभी।
जिया बोल दे कुछ। जिया देखो ये कैसे कपड़े पहनती है। ऐसी लगती है जैसे क्या नाम उसकी वो कलंदर की। ये कलंदर की लड़की है।
हम सभी अपना अपना काम निपटाने में लगे हैं सुबह का। मैं यहाँ पे अपनी साफ़ सफ़ाई में लगी हुई हूँ, झाड़ू पोछा कर दिया। और जो बड़ी दीदी हैं मेरे पीछे नज़र आ रही हैं, वो गोबर भर रही थी। सुबह का जो गोबर था उसी को बुग्गे में भर देते हैं, फिर वो खेत में चला जाता है। मम्मी उपले लगा रही थी, अभी थोड़े बहुत बच रहे थे तो उन्हीं को रख रही थी। और वहाँ पे फिर अंदर टीन में झाड़ू भी लगा रही हैं। तो हम सब नीचे लगे हुए हैं। मोनिका अपना ऊपर का काम निपटा रही है, जो बाकी का रहता है फिर मैं करवा देती हूँ उसकी हेल्प जाके नीचे का काम ख़त्म करने के बाद।
ये देखो महिंद्रा दो सौ पचपन ट्रैक्टर।
टैक्सी वीडियो बना रहा।
हाँ।
तो चलिए फिर अभी चलते हैं ऊपर। यहाँ का सारा काम ख़त्म हो चुका है टोटली जितना भी था। अब ऊपर देखते हैं क्या बचा है और क्या हो गया। मोनिका ने वैसे निपटा लिया होगा। और अभी आने के बाद मैंने पूजा भी कर ली थी, नाश्ता भी किया है। अभी रई धो रखी है, ये अभी लगाऊंगी इसको, धो के धूप में रख दिया था मैंने थोड़ी देर के लिए। जो सब्जी आई थी मैं उसी को धो के अभी धूप में रख रही हूँ थोड़ी देर के लिए। इसको धूप लग जाएगी तो फिर उठा लूँगी यहाँ से। वैसे बंदर आजकल कम आ रहे हैं, कुछ इतने ज़्यादा नहीं आ रही जितने पहले आते थे।
तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी वीडियो सुबह से शुरू की है ये आज सुबह से, क्योंकि कल मेरी वहीं तक वीडियो बन पाई थी बस, फिर बाद में मैंने कुछ भी शूट नहीं कर पाई। तो अभी मैं झाड़ू लगाने के लिए आई थी नीचे, पर झाड़ू लगाने के लिए कुछ भी नहीं था। झाड़ू भी छोटी हो चुकी है, सीख झाड़ू जो भी थी वो घिस के छोटी हो चुकी हैं। तो फिर मैंने सोचा ये सरसों की लकड़ी रखी हुई है, इनसे रड़का बना लेते हैं, इनसे बहुत अच्छी झाड़ू लगती है। पर ये इतनी मज़बूत नहीं है, वैसी ही है, बहुत ही नाजुक सी है, टूट जाती है एकदम, पर दो तीन दिन तो काम कर ही देता है ये रड़का। एक सरसों और होती है जिसके रड़के बहुत ज़्यादा चलते हैं, बहुत मज़बूत रहती है वो। ये तो बहुत ही बुद्धि है, पर वो बहुत ज़्यादा मज़बूत रहते हैं उसके रड़के। पर हमने बोई भी थी, पर वो हो ही नहीं पाई। अब की बार सूख गई, पता नहीं इसमें क्या रोग आया। तो बस ये थोड़ी सी जो तूड़ी है, इसी में से बन जाएँगे दो तीन रड़के और इसको मैं उठा के रख दूँगी, एक ही बनाऊँगी बस। बहुत से फ्रेंड्स तो ऐसी बातें बोल देते हैं। कल एक कमेंट आया था मुझे कि अगर आप सबने, आपने अंतिम दीदी को नहीं दिखाया वीडियो में तो मैं आपकी वीडियो को लाइक नहीं करूँगी। तो देखिए, मेरी बस की बात नहीं है। जब उनको, उनके ससुराल वालों ने मना किया है वीडियो में आने को तो मैं कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकती और फिर उनकी जी, ज़िंदगी पे कोई फ़र्क पड़े तो इससे हमें सबको ही पूरा दुख होगा, आप सबको भी होगा। तो देखिए, मैं मजबूर नहीं कर सकती, जब वो नहीं आ सकती, मजबूरी समझिए आप। वैसे समझते हैं मेरे फ्रेंड्स, जो मेरी फैमिली है, वो अच्छे से समझती है। ऐसे ही जब रैन मैं फोर्स नहीं कर सकती उनको वीडियो में आने के लिए, जब तक शादी नहीं हुई थी वो खूब वीडियो में आती थी, तब भी मेरी वीडियो ऐसी ही चलती थी। जब भी उतने फ्रेंड्स नहीं देखते थे, अब भी उतनी ही बात है। पर पता नहीं अब क्यों आप सबको ऐसा लग रहा है कि आप अंतिम दीदी को ही देखना है हमें, क्योंकि वीडियो तो व्लॉग तो रोज़ मैं ही बनाती हूँ, अपना रूटीन शेयर करती हूँ। वो तो जब हमारी फैमिली है, पूरी परिवार है तो वीडियो में सभी आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज सब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अगर मैं वीडियो बनाती हूँ आप सबको अच्छी नहीं लगती या फिर मेरी शक्ल ही ऐसी है, आप मेरी शक्ल को पसंद नहीं करते, क्योंकि आप ज़्यादातर जब से अंतिम दीदी की शादी हुई है उन्हीं के बारे में कमेंट करते रहते हैं कि उनको वीडियो में लाइए। मैंने बता भी रखा है कि मैं मजबूर हूँ, कैसे करूँ आप ही बता दीजिए। पहले वीडियो में आप सबने हमें खूब मस्ती करते देखा है, मुझे अंतिम दीदी को, हम तो ऐसे ही रहते थे पूरा दिन हँसी मजाक में ही। पर वैसे तो वो जब आएँगी तब भी हम ऐसे ही रहेंगे, पर बस वही है, कैमरे के सामने नहीं हो पाएगा ये सब, अब कैमरे के पीछे ही होगा। मजबूर हैं हम भी और वो मजबूरी भी आप समझते हैं, ज़रूर समझेंगे, क्योंकि फिर जब शादी हो जाती है, शादी के बाद ये नहीं कि हम अपनी मर्ज़ी ही चला सकते हैं, उन सब के भी हिसाब से चलना पड़ता है। अभी शुरुआत है, धीरे धीरे वो भी समझने लगेंगे, ऐसा नहीं है कि वो नहीं समझेंगे, धीरे धीरे सब हो जाएगा। आप तब तक धीरज रखिए और वीडियो देखते रहिए। लड़का मेरा बन चुका है बातों ही बातों में। अभी मैंने इसको पानी से भिगो लिया है। इसको पानी में भिगो के अगर झाड़ू लगाएं तो इससे टूटता नहीं है और काफ़ी दिन चल जाता है। और अभी इधर को मैं झाड़ू लगाने के बाद फिर आ गई थी इस वाले रूम में। इसका नंबर सबसे बाद में आता है, इसमें बहुत ज़्यादा धूल रहती है, रोज़ ही साफ़ करना पड़ता है इसको। तो यहाँ पे थोड़े से जाले से भी लगे हुए थे, उसको मैंने झाड़ू से साफ़ कर दिया।
और अभी ये सोफे भी झाड़ने हैं, इनको सेट करना है, इनके कवर लगाने हैं। इधर वाला दरवाज़ा भी हमारा बहुत ही इसमें वो है जगह, इसमें को भी धूल आती है, पर हमने पर्दा लगा रखा है, पर्दा भी बस एक ही है सिंगल, तो इसकी वजह से भी कुछ ज़्यादा रुकावट नहीं हो पाती। देखते हैं यहाँ के पर्दे चेंज करेंगे। और अभी मैं ये बोर्ड है इसको साफ़ कर लेती हूँ, इस पर धूल हो जाती है रोज़। और ये दुपट्टा है ख़राब था तो मैंने इसको ही यहाँ पे डस्टिंग करने का बना दिया। वैसे तो नया ही था, एक दो बार ही ओढ़ा होगा, पर ये दुपट्टा सिर पे से बहुत ज़्यादा फिसलता था, इसी वजह से इधर उधर पड़ पड़ा फिर रहा था। तो मैंने फिर इसी से झाड़ने का काम शुरू कर दिया कि किसी काम तो आएगा ही, और बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है इससे। सबसे ज़्यादा टाइम मुझे इस वाले रूम में ही लगता है सुबह में, क्योंकि अच्छे से यहाँ पे साफ़ सफाई करनी पड़ती है। सोफ़ों को भी अच्छे से झाड़ के तभी मैं इनके कवर लगाती हूँ। ये गुलदस्ता मैंने कल धोया था, अब साफ़ हो चुका है। तो अभी यहाँ पे मेज़ पे भी अच्छे से कपड़ा फिरा के फिर इसको कवर को लगा दूँगी। नीचे बहुत ज़्यादा धूल रहती है मेज़ के, रोज़ ही साफ़ करती हूँ, पर फिर भी जब अगले दिन सुबह को आती हूँ तो इतनी धूल मिलती है। अभी यहाँ पे बिल्कुल क्लीन करने के बाद फिर पोछा लगा दूँगी और फिर मैं गेट बंद करके चली जाती हूँ ऊपर। फिर तो दोपहर में ही खुलता है गेट इसका, तब तक बंद ही रहता है। फिर दोपहर में पापा जी मम्मी ये सब टीवी देखते हैं तो तभी करते हैं बच्चे इसमें उथल पुथल, नहीं तो बिल्कुल सेट रहता है ये वाला रूम। आजकल ऐसा माहौल हो रहा है, वीडियो भी नहीं देख रहा कोई भी, इतनी दहशत इतना डर है, पर हम भी तो सारा काम कर रहे हैं और टेंशन को दूर भगाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। अगर हम ज़्यादा टेंशन लेंगे तो इससे हम बीमार तो ज़रूर पड़ेंगे, टेंशन लेने से ही बहुत सारी बीमारियां आ जाती हैं। तो आप टेंशन फ्री होकर भगवान के भरोसे पे छोड़ दीजिए, सब कुछ ठीक ही होगा, गलत नहीं होगा। और अपना काम में ध्यान लगाइए, बच्चों को समझाइए, सबको समझाइए घर परिवार में, तभी तो ये बीमारी भी जल्दी से जल्दी भाग सकेगी।
नीचे का काम ख़त्म करने के बाद अभी ऊपर आ गई हूँ। गमले इधर उधर मैं इसलिए कर रही हूँ। यहाँ पे कोने में तुलसा जी रखी हुई है, उनको मैं इधर रखूँगी, क्योंकि यहाँ पे जो बरामदे के पर्दे हैं वो सारे पर्दे उन्हीं के ऊपर आते हैं और फिर वो तुलसा जी को टूटने का डर रहता है, तो इस वजह से मैं तुलसा जी को इधर रख दूँगी। ये फूल वाला इधर रख दूँगी पौधा। इसी के साथ मैं वीडियो का भी यहीं पे एंड कर रही हूँ। काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, फिर आप बोर हो जाएंगे। तो वीडियो को अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मुझे कमेंट भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के।